नमस्कार स्टुडेंट, स्टुडेंट अब मैं आपको दिल्ली पुलिस हैट कॉंस्टेबल रिक्वाइर्मेंट 2022 के बारे में बताने जा रहा हूँ इस वीडियो को आपको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है, कोमेंट करना है, और से एर करना है वीडियो को share करना बिल्कुल भी नहीं भूलें क्योंकि ये वीडियो जो बनाता हूँ ये especially मैं आप लोगों के लिए बनाता हूँ ताकि आपको सारी चीजें समझ में आ जाएं अगर किशी के पास किशी ने मेरा चैनल को subscribe नहीं कर रखा है तो वो please मेरे चैनल को subscribe कर ले क्योंकि मैं समय समय पर आपको अच्छी जानकारिया जो है वो vacancy की जो अच्छी जानकारिया है वो मैं आप लोगों तक भेजता हूँ तो ये मैं YouTube चैनल के माध्यम से भेजता हूँ तो इस चैनल को subscribe करना बिल्कुल नहीं भूले और share करना बिल्कुल भी नहीं भूले like, comment तो जरूरी करना है तो चली अपन बात करते हैं दिल्ली पुलिस head constable requirement 2022 यानि दिल्ली पुलिस head constable की जो post है ये post जो है वो इसकी सारी जानकारी जो है यानि 8 जुलाई से स्टार्ट हो गए गुंति जुलाई इसकी अंतिम्तिती है ये दिल्ली पुलिस के जितने भी फोरम है वो सारे के सारे फोरम जो है वो SSC के जो SSC का जो पोर्टल है SSC के माधियम से ही बरे जाएंगे काफी स्टुडेंटों की SSC की ID उल्रेडी है वो अपनी ID को लोगिन करेंगे तो आपको दोनों post यहां पे सारी post जितनी भी अभी available post है वो सारी post यहां पे show करेंगे head constable की जो requirement की जो post अपलाई करने है तो आप इसकी लोगिन करके उसमें चेक करना आपको वहाँ पे post दिखाई दे देगी उसके बाद चलते हैं अपन fees texture पे fees texture में क्या थे general और OBC के जो student है उनकी 100 rupees fees है SC, ST और विकलांग केटेगरी और female इनकी जो department की जो fees है वो बिल्कुल भी नहीं है यहां पे आपको सुनने fees में यानि free में ही आपको आविदन करना है उसके बाद चलते हैं अपन as criteria as criteria में अगर आपन आते हैं तो यहां पे आप देखेगा मैं आपको दिखाता हूँ यहां पे इसका as criteria जो है वो 1 जुलाई 2022 से 18 साल की उमर होनी चाहिए 18 साल से एक काम का स्टुडेंट इसका आविदन नहीं कर सकता उसको परियास नहीं करना है जिसकी as 1 जुलाई 2022 को अगर 18 साल complete हो जाती है वही स्टुडेंट इस आविदन को अपलाई करेंगे maximum इसकी number of post 800-7-1 857 post है उसके बाद आते हैं अपन इसके रूल और क्राइटेरिया पे इसमें कौन-कौन eligible है और कौन eligible नहीं है इस post का क्या नाम है यह मैं आपको बता देता हूँ यह head constable की post है इस post में दो अलग-लग परकार की post है एक post है AWO दूसरी post है TPO अब इसका मतलब क्या होता है वो मैं आपको बताता हूँ AWO का मतलब है assistant wireless operator जो wireless operator होते है उनकी assistant की post है उसके बाद teleprinter operator जो telecommunication में जो printer operator करते हैं उनकी post है इसमें male और female दोनों के लिए post है दोनों इसमें पातरह दोनों apply कर सकते हैं male candidate है उनके लिए 573 post है उसके बाद general category में 171 EWS में 46 OBC में 102 SC category में 86 ST category में 54 department of 57 post इसमें हैं आपका 21 general की EWS की 06 OBC की 13 SC की 10 और ST की 07 X person जो है X जो retired जो है उनके लिए भी अलग post है उसके बाद अपनाते है female पे female की 284 post है 284 post में अलगले category wise यानि general की 96 EWS की 26 OBC की 57 SC की 47 ST की 30 और department second में है 28 post general की 11 post है EWS की 03 OBC की 06 SC की 05 और ST की 03 अब अब सबसे महतु पुरूण बात क्या है इस को आपको समझना है ये सबसे जो मैं अभी जो बताने लिए जा रहा हूँ ये सबसे महतु पुरूण बात है जिसको आपको follow करना है समझना है इस post को apply करने के लिए कौन पातर है इस post को apply करने के लिए पातर सिर्फ 10 प्लस 2 यानि 12 पास और वो सिर्फ science और math जिसके पास science में math subject है सिर्फ वही candidate जो वही candidate जो है वो इस post के लिए पातर है तो इसको wishes करके ध्यान देना है किसी भी math अगर कोई student के नहीं है तो इस post को apply मत करना यह आप इसमें पातर नहीं है इसके लिए आपको इसमें इरिजिवल नहीं माना गया है और उसके बाद में इसको ध्यान रखना है और बाकी physical का जो structure है वो आपके सामने में है male का height जो है 170 cm है यानि 5 cm और उसके बाद में female का है 157 cm यह height है chest जो है male का 81 से 85 होना चाहिए और racing में आपको 16 मीटर में 16 मीटर राउंड को 7 मिनट में cross करना है up to 30 year यानि 30 year के नीचे नीचे जो है उनको आपको 7 मिनट में clear करना है male 16 मीटर 8 मिनट में up to 40 यानि 30 से 40 की edge में जो है जो ex person है उनके लिए 8 मिनट का टाइम दिया गया है उसके बाद male 16 second जो पोस्ट है उसमें male की 1600 मिटर की race जो है वो 9 मिनट में 40 year से अबेव जो कम है उनको और उसके female की भी इसमें टाली हुए long jump भी है high jump भी है यह सारी जो मैंने आपको screen पे दिखा दी यह सब को आपको follow करना है विसेज करके जो मैं आपको बता रहा था यह यह कि आप जो science math के जो student है वो सिर्फ इसमें पॉपोस्ट के लिए पातर है ओके गाईस तो इस वीडियो को आप ज्यादा से ज्यादा से ज् ओके थैंक्यू धन्यवाद